दुर्ग नगर निगम द्वारा आगामी सात मई को होने जा रहे मतदान में वोट प्रतिशत बढ़ाने और शत प्रतिशत मतदान करने चलाया जागरूकता अभियान। इस दौरान कॉलोनी के रहवासियों ने भी मतदान करने अपनी जागरूकता दिखाई।
दुर्ग कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी सुश्री रीजा प्रकाश चौधरी के आदेश पर आयुक्त लोकेश चंद्राकर के मार्गदर्शन में नगर निगम द्वारा अमर हाइट्स कॉलोनी में मतदान जागरूकता संदेश और समुदाय में बैनर फ्लैक्स के माध्यम से मतदाता जागरूकता कार्यक्रम किया गया। इस दौरान अधिकारियों ने कहा कि वोट डालने का अधिकार हमें संविधान से मिलता है। लोकसभा आम निर्वाचन 2024 में मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने, नैतिक मतदान एवं निर्वाचन संबंधी जागरूकता जन जन तक पहुँचाने के उद्देश्य से स्वीप कार्यक्रम के तहत गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। इसी क्रम में गुरुवार को नगर निगम के द्वारा विशेष अभियान चलाते हुए अमर हाइट्स कॉलोनी के मतदाताओं को लोकसभा चुनाव के संबंध में विस्तृत जानकारी के साथ विभिन्न गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। साथ ही निगम टीम द्वारा विशेष अभियान चलाते हुए शहर के मतदाताओं को लोकसभा चुनाव के संबंध में विस्तृत जानकारी दी गई। कार्यक्रम में बताया गया कि एक एक वोट लोकतंत्र के लिए आवश्यक है, आपका एक वोट अमूल्य है, इसलिए अपने मताधिकार का प्रयोग अवश्य करें। इस अवसर पर सभी को वोटर हेल्पलाइन नंबर 1950 के बारे में जानकारी दी गई। गौरतलब है कि दुर्ग लोकसभा क्षेत्र में 7 मई को मतदान होना है। आप सभी को इस महापर्व में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है। इस मौके पर सभी को लोकतांत्रिक देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते अपने मत का उपयोग करने के लिए प्रेरित किया गया। साथ ही अधिकारियों ने अमर हाइट्स में रहवासियों को शपथ दिलाई कि वे लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेंगे।
सभी लोग इस राष्ट्रीय पर्व को सर्वधर्म समभाव के साथ निभाते हुए अपनी राष्ट्रीय एकता का सभी लोग अपना परिचय दें और सभी अपने मताधिकार का उपयोग करें। सभी से यही विनंती है। जय भारत, जय chattisgarh.
अमर हाइट्स परिवार को सबसे निवेदन करता हूँ कि आप लोग सब पूर्ण मतदान करें, अपने अड़ोस पड़ोस और भाई बहनों को जितने भी है उनको लेकर जाएं, हंड्रेड परसेंट मतदान करने की शपथ लें।
हम सब हंड्रेड परसेंट मतदान करेंगे और दूसरों को प्रेरित करेंगे
करेंगे और मतदान करवाने में सहयोग करेंगे।
हमारा कर्तव्य नहीं, अधिकार भी है और हम अपने अधिकार का प्रयोग और कर्तव्य का प्रयोग बहुत अच्छे ढंग से करें। हंड्रेड परसेंट मतदान आज के समय की मांग है।
ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.